नमस्कार आधना वर्च्योल क्लास्रूम सेसन मा आप सवनू अर्दीक स्वागत छे अने मारा साथ ridge श्टूडियू मा पधारेल स्री महक रशाणिया स्परोजिर इंस्टर्टर मिकेनिकल ग्रूप आइटे कुबे नगर थी आवेल छे आदनों आपड़ों विशाई छे कंडेंसर्स एंड कुलिल्टावर्स तो रेफ्रीजेशन लाइड मां कंडेंसर्नों उप्योग तेनी रचना, तेना कारियो, तेना फाइदाओ, तेना गेर फाइदाओ, वोगेर बाबते चर्चा करीशू तो सव प्रथम आपड़ें लाइशू कंडेंसर्स, तो रेफ्रीजेशन लाइड मां जें कंडेंसर्स वपराईड छे, एना विश्याणी माहीती जो जुवा जेइ तो एना पेला आपड़े, सिंपल रेफ्रीजेशन साइकल समझ भी पड़े तो आज ए Simple Represition Cycle छे ए साइकल मां कॉंप्रेसर पछी कंडेंसर आवा छे त्यार पछी Expansion Device आवा छे अन त्यार पछी Cooling कोईल आवा छे तो कॉंप्रेसर जे छे जे गेस डिस्चाज करो ते गेस कंडेंसर मां आवे छे कोंप्रिसर द्वारा डिस्चार थतो गेस आई प्रिसर अने हाई टेम्प्रिचर वालो होई छे आ गेस कंडेंसर मां कंडेंस थवा माटे आवे छे कंडेंसर मां जी गेस कंडेंस थवा माटे आवे छे ते त्रण मध्यम द्वारा ठंडू थाए छे हवा नामा ध्यम द्वारा, पाणी नामा ध्यम द्वारा, ते मज हवा अने पाणी बन्ने नामा ध्यम द्वारा तो आरे ते कंडेंसर छे ए पुतानू कारिय करे छे तो कंडेंसर ने आगणों टोपिक आपने जुईए तो कंडेंसर ने असर करता परिबढ़ों काया काया छे तो factors affecting condensers capacity तो कंडेंसर नी capacity ने असर करता परिबढ़ों मां पेलों परिबढ़ छे material तो जे material कंडेंसर मां वापरों मां आवेलू छे ते material नी heat transfer capacity उपर आधारीच छे वदू heat transfer capacity धरावती metal नों condenser मा उप्योग करवा मा आवे छे आ वदू heat transfer capacity धरावती जे metal छे ए copper छे, aluminum छे, steel छे वगिरेनों उप्योग करे अने condenser मा त्यानों उप्योग करवा मा आवे छे त्यार पशी आवा छे amount of contact अले condenser जे छे ए condenser मा रेफ्रिजन्ट अने cooling medium वदारे असर कारक रिते काम करे छे अले condenser नों contact एरिया छे ए मैकसिमाम हो जोई है अन्न त्रीजू फेक्टर छे ए टेंप्रिचर डिफ्रेंस एटले के condensing medium और रेफ्रिजन्ट आ बनने वच्चे जेतलों डिफ्रेंस वदारे होई एटलों condenser नी efficiency छे ए बधारे सारी कई शकाए तो आ त्रण परिबड़ों उपर heat transfer capacity नों आधार छे इटले के टूक मा किये तो आ त्रण परिबड़ों छे ए condenser नी capacity ने असर करे छे त्यार पछी condenser ना प्रकारों शे आपने जुईए तो सवथी पेला classification of condenser इटले के condenser नू वर्गी करन तो आ जे condenser छे ए condenser ना मुख्य त्रण प्रकारों छे आ त्रण प्रकारों condensing medium ना अधारे पाड़वामा आवेल छे सवथी पेलो प्रकार छे ए ए एर-cooled condenser के जे condenser हवाना मध्यम द्वारा कारिय करता हो तेवा condenser ने air-cooled condenser तरीके उडखवामा आवे छे त्यार पछी बिजो प्रकार छे water-cooled condenser तो water-cooled condenser से ए पाणी ना मध्यम द्वारा काम करे छे अनने 3-जो प्रकार से ए ए ए एपूरइटिव condenser ये तले के हवा अने पाणी बन्दे ना मध्यम द्वारा कारिय करता हो ओई छे तो आज ये condenser से ए कंडेंसर ना मुख्य त्रण प्रकार और अने 3-प्रकारो पई कि एर्कूल्ड कंडेंसर, वाटर्कूल्ड कंडेंसर और इव्याप्रोटिव कंडेंसर ए कंडेंसर वीडियम ना आधारे एना त्रण प्रकार पाड़वामा आवेल छे तो आज ये त्रण प्रकारों पाड़वामा आवया एमा एरकूल्ड कंडेंसर छे एना बीजा त्रण पिटा प्रकार पाड़वामा आवया अन्य वाटरकूल्ड कंडेंसर छे एना पण पेटा त्रण प्रकार पाड़वामा आवया अन्य वाटरकूल्ड कंडेंसर छे एमा Shell and Tube type condenser, Shell and Coil type condenser अने Tube-In-Tube Type Condencer। आ यह ना पिटा प्रकारों छे से एर कुल्ड कंडेंसल से छे एर कुल्ड कंडेंसल स्वान त्रन प्रकारों मा के अंुप्योग प्रकार न्हीं खेसे एक उत्योग ऺफ्योग पिप्रकारों हे जिवागे आईस प्लांट वगेरे हENA उप्योकरमा आवा छें," त्यार पसी ऑपने जोहिए," तो नेचरल कंवेक्षन एर्कूल्ड कंडेंसर चेंदोरोके कारình समजी सत्ए आपने निच्रल कन्वेक्षन एर्कूल्ड कन्डेंसर तरीके उळखिये छे आज एक चन्डेंसर छे एक चन्डेंसर मा रेफ्रीजरंट ने लई जती टूब्स होई छे अन्ने एक टूब्स जी छे एना उपर फिंस अथवा तो प्लेट अथवा तो वायर मेश लगाड़ेली होतै और कंडेंसर ने हीट टांसपर केपेसिटी वधवा ती कंडेंसर सारू थाय और कंडेंसर सारू थावा ती रेफ्रीजर्टिंग इफ्यक्ट सारी मले तो आ दिते निच्रल कन्वेक्षन एर्कूल कंडेंसर काम करे छे अवे एनी रचनामा जो जुआ जी ए तो सौथी उपनी जे लाइन छे ए होट गेस फ्रम कॉम्प्रेसर एक कॉम्प्रेसर जे गेस डिस्चार्ज कर्यो ते गेस कंडेंसर मा एरो बतावे छे ए दिशामा प्रवेशे छे अन्ने त्यार पसी ए गेस सर्कुलेट थतो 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 लिक्विड्स फोम मा रुपां तर थाई अन्ने फिन्स लगाडेली छे ए फिन्स उष्मानू शोशन करे छे एटे जे हाई टेंप्रेचर अन्ने हाई प्रेसर वाड़ो गेस ट्यूब मा शर्कुलेट थतो होई ते पोतानी उष्मा ट्यूबनी दिवाल ने आपे छे अन्ने ट्यूबनी दिवाल जे छे ए पोतानी उष्मा प्लेट ने अफ था तु वाइर मेश ने आपए छे न आज ये हवा छे ए हवा पुतानी उष्मा छे ए वातवर ने आपए छे अने गरम थेली जे हवा चे ए उपर थै अने बाह निकली जाए छे आ रिते आ कंडेंसर कारिया करे छे एटले ving première કૂદ્રતી હવાના માધ્યમ દવારા થંડુ થતું હવા થી अने बहार निकले छे अर आ रेते एने कारिया पद्धती रहे छे त्यार पसी आवा छे वायर मेश टाइप एरकूल्ड कंडेंसर तो आपने जे जोयू के एरकूल्ड कंडेंसर छे एरकूल्ड कंडेंसर ना त्रण पीटा प्रकारों छे ए पैके नू एक प्रकार छे ए वायर मेश टाइप एरकुल्ड कंडेंसर तो आज ए एरकुल्ड कंडेंसरों छे ए जनरली उछी कैपेसिटी दरावता जे रेफ्रीजेशन यूनिट छे जिवा के फ्रीज वगेरेमा त्यानों उप्यों करवामा आवे छे एनी रचना जो जोवा जेए तो जे छे रेफ्रीजरंट ये कंडेंसर नी इनलेट टूब माथी दाखल थाए छे अन ए जे हाई प्रेसर अन हाई टेंप्रेचर वालों गेस छे ए गेस कंडेंसर नी टूबों मां सर्कुलेट थतो थतो उपनी तरफ लिक्वीड रूपे रूपांतर पामी अन बहार निकले छे ऐफ्रेसर अन आउटाणी टेंप्रेचर वालों गेस छे ए पोतानी उसमा आगल काहू तैम कंडेंसर नी टूब ने आपेछे अन कंडेंसर नी टूब जेछे ए पोतानी उसमा आ प्लेट ने आपेछे अथवातो वायर्मेश ने आपे शैंगती आफे शैंगती आपे करें बर्मेश आपे शेंगते शैंगती शैंगता। दिश्चार थेलो गेस छे एक्रम शह सर्कुलेट थतो नीची आवे छे अने बे एराद्वारा एउ दर्श्यावामा आव्यु छे के ठंडी हवा जे छे ए नीचेनी तरफ सर्कुलेट थाई छे अने एवा उश्मानू शोशन करी अने क्रम शह गरम थती थती उपनी तरफ बहार निकली तो तेनू स्थान अन्य नवी ठंडी हवाले छे अने एम करता करता समग्र कंडेस्टेशन प्रकृरिया पूर्ण थाई छे उपर जे हाई प्रिसर गेस छे ए ठंडो ठतो ज्यारे नीचे आवे त्यारे ए लिक्वीड फोर्म मा रुपांतर पामे छे अने लिक प्रकृर्ण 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 वाइरमेश लगाडेला हाता एनी जगिया आ प्रकर ना कंडेंसर मा害 एक ट्युबुप उपर कंडेंसिंग ट्युबों ने फिट करवा माँँचे आज एंपलेट छे एंपलेट उश्मानी वहाग धातुनी बनावेली होय छे कंडेंशनी ट्यूब छे ए ट्यूब आ प्लेट उपर स्पोर्ट वेल्डिंग नी मज़ा थी जोडी देवा मा आवा छे अने समगर प्लेट छे ए वातावण मा खुली राखवा मा आवा छे तो आज ए प्लेट छे ए प्लेट सव प्रथम उष्मानू सोशन करे छे एटले के डिस्चार्थ थैलो जे गेस छे ए कंडेंशनी ट्यूब मा जयारे सरक्यूलेट थतो होई त्यारे ए गेस पोतानी उष्मा कंडेंशनी ट्यूबो ने आपे छे अने ए ट्यूबो छे ए पोतानी उष्मा आ प्लेट ने आपे छे अने प्लेट छे ए वातरण मा खुली होवा थी पोतानी उश्मा हवा ने आपे छे अने एम करता करता ए जे गेस छे ए गेस हवाना मा ध्यम द्वारा ठंडो थाई छे अन्डे कंडेसे सन पामी अने त्यार पछी ए गेस छे ए लिक्वीड सोरूपे आगल बते छे तो आ रशना थाई ए प्लेट टाइप एर कुल्ड कंडेंसर नी त्यार पछी नो एर कुल्ड कंडेंसर नो त्रिजो जे पेटा प्रकार छे जेने आपड़े कई ये छे वायर मेश टाइप तो वायर में स्टाइब जे एर कुल्ड कंडेंसर छे, एनो जन्रली एर कंडेंसर मा उप्यों करवा मावचे, पर एनी चर्चा आपड़े पछी करी शू, अने ए जे चर्चा छे, ए चर्चा मना पछी नो टोपिक छे, फोस्ट कंवेक्शन, तो अगाउजी आपड़े जोयू के एर कुल्ड कंडेंसर मात्र हवाना माध्यम द्वारा ठंडा थाई छे, परन्तु फोस्ट कंवेक्शन छे, ए हवाना माध्यम द्वारा तो ठंडा थाई छे, परन्तु ए जे हवा छे, ए हवा कुद्रती दिते न होता, एने पंखा द्वारा, अथवा तो ब्लोर द्वार ये कंडेंसर नी रचना जो पेश्फ करिवा मावचे एटले कि फैकवा हमा आवचे, तो हो फोर्ष्ट कनवेक्शन एर्कुल्ड कंडेंसर छे एक पंडेंसर नी रचना जो वाजे ए ACT फिंश कर ओंडेंसर मावनाकी नीकष्फ ठीवां पुद्रेति रिते वहन न पामता यह वने पंख्छा द्वारा एफ यहेंه कंडेंसर उपर धी प्रिक्रिया ने कंडेंसर उपर थी पसार ठवा थी रेफ्रीजन्ट जे छे ए रेफ्रीजन्ट नूँ खन्डेसेसं घाई छे अन्ने कंडेसेसं थवा थी अन्ते रेफ्रीजन्ट li begin form मा फिरवाई छे तो आज फंखा छे अथवा व्लोर ऐ ब्लोर जो बारा कारिया करता जे कंडेंसर्स छे एक कंडेंसर्स ने आपणे फोस्ट कंवेक्शन एरकुल्ड कंडेंसर्स कहिए चीए तो आ त्रण प्रकार ना एरकुल्ड कंडेंसर्स नो आपणे अभ्यास कर्यों एरकूल्ड कंडेंसर जे छे एरकूल्ड कंडेंसर ना त्रण फीटा प्रकारों आपड़े जोया के एक वायरमेस टाइप एरकूल्ड कंडेंसर बिजू छे ए प्लेट टाइप एरकूल्ड कंडेंसर अन्य त्रीजू फोस्ड कंवेक्शन एरकूल्ड कंडेंसर फरी एन छे एरकूल कंडेंसरों छे एक अर्यकूल कंडेंसरों मात्र हवाना कुद्रती वहं द्वाराच व्यृंत कारिया करें छे ए 13 प्रकार फोश्ट ν्वाराच द्वारेप गयार। तो जे कंडेंसर नी ट्यूब उपर आपड़े फिंस लगाड़ीली होए एल्यूमिनम जेवी सुवाहक धातुनी तो ए फिंस टाइप एरकूल कंडेंसर तरीके उडखाई छे अहीं यहां फिंस टाइप एरकूल कंडेंसर ने जमने आकुरति मां जोई ए तो फिंस जे छे ए फिंस उभी पोजीशन मां जे एनी सामें एक फैन लागेलो छे अन्ने ए फैन मोटर द्वारा ओपरेट थाई छे तो जारे मोटर चालू थाए त्यारे ए फैन ओपरेट थाई छे अन्ने जे फैन छे ए हवाने कंडेंसर नीटिवो उपर ती फैंके छे एटले के फिंस उप मा वाई गांगाओ छे अन्ने कंडेंसर ये छे एक कंडेंसर थाता थाता लिग्विड र्यफ्रिजन चे ए निचेनी तरप थी भा निकले चे । फ्रेश एर जे छे एटलेके ताजी हवा एफॉद आथवतोबळोर सक खरे छे अन एक थेली हवा छे एने फिन्स उपरथी पशार करे छे ऐले एक बनने ना उशमा वीणश दिए मैं कारण आडिनी थारै छे एने कारणै उशमा चे पह थेल alone gas नीकले छे अन गरमज़ थेली हवा यह साइड मा थाई और निकली जाए शे डावी बाजुनी जे फिगर छे ए फिंस टाइप एरकूल कंडेंसरी रशना दर्शावाचे उपनी फिगर छे एमा जे गोड सरकल एटके होल देखाई छे त्या फेन अन्य तेने ब्लेडों न फिट करवा मा आवाचे अन्य फेन अन् सग करी अन्य ये इजी हवा छे एहवाने कंडेंसर उपर डिश्च्याज करे शे अन्य गरम थाईली हवा छे ए पासचाइड थि भाहर निकली जाए छे अन्य आ प्रोसेस से ए смог आम आप रीटे फिंस टाइप एरकूल कंडेंसर सतत कारियरत रह छे अभेपशिनो जे टोपि कर दो कर दोने कौने किंदेनसर कंदेनसर कि यह जे कैण favorable मॅध्य द्वार गैसिवा दोऑर टानी से पेरोगशे फुपयश ककंदेनसर की, गाउप लाखी ने ॹंट्री से इतला। एना प्रकारों जो जुआ जीए तो एन एना त्रन प्रकारों छे शेल एंड ट्यूब टाइप, शेल एंड कोईल टाइप अनन ट्यूब इन ट्यूब टाइप अथवा तो डबल ट्यूब टाइप कंडेंसर आकुलूतिमा दर्शया विज्वे छे तेमा कॉंप्रेसरे जे गेस्ट डिस्चाज करेो छे ए गेस्ट डिस्चार थाया पची कंडेंसर मा प्रवेशे छे अने कंडेंसर जेशे एकंडेंसर मां सतत पाणीनु सर्कुलेशन चालू रहे छे अने ठंडू पाणी कंडेंसर मां दाखल थाई छे अने गरम थेलू पाणी छे एकंडेंसर मां थी बहार रिकले छे तो पाणी अन्य एपनीचनी त्रप्थी दाखल थाईशे और यह और पाने जैशे यह पानीनो फ्लो पन इरीते शेट करेलो होईशे तो पाणी औने रेफ्रिजन्ट आ बन्ने पास पासिती पसार थता होवा थी बन्ने वच्चे हीट ट्रांस्फर थाई छे अन्ने आ हीट ट्रांस्फर थावा थी गेस कंडेंस थाई छे हाई प्रेसर औने हाई टेम्प्रेचर वालों गेस जे कंडेंसर मां प्रवेशे छे तो एनी साथे साथे पाणी पण प्रवेशे छे तो आ पाणी औने हाई प्रेसर ने हाई टेम्प्रेचर वाला गेस वच्चे उष्मा विणेमनी प्रक्रिया थवा थी रेफ्रिजरंट पो रेफ्रिजन्ट ठंडो थवा थी एनु लिक्विर सुर्प मारुपा हैं तर sticker शे औन पाणी गरम थवा थी एनु फरी पाचु ठंडू करवाने जरवियात व हब ठाइछे तो आजे ठंडू थेयलू पाणी छे ए गरम थेयलू पाणी छे ए गरम थेयला पाणी ने फरी ठंडू करवा माटे एने कुलिन्टावर माँ बुकलवा मावाँ छे अने कुलींटार मा आ पाणीने स्प्रे करवा मा आवचे अने स्प्रे थवा थी ए पाणी पुत्ताने उश्मा वातावण मा गुमा आवचे अने पाणी ठंडू थे अने निचे बेजिन मा एकठू थाई छे अन आ एकठू थाई लू जे पाणी छे ए फरीपाचु સારતિરુગુતાતારં દાખલ થાય છે અને એને સાઇડ કવરમાં કરેલિ રચનારુટૂ दाखल थाई छे अने ए साइड कवर ना पूर्शर माथी दाखल थाता थाता ए गेस अंदर थी पास थाई छे अन ए पाणी छे ए अंते गरम थे इने बाहर रिकड़े छे तो आ रिते एनी सतत साइकल चाल्या करे छे हवे जो ये तो टाइपस ओफ वाटर कूल कंडेंसर इटले के वाटर कूल कंडेंसर ना प्रकार किटला अन्ने ते कई रिते कारिया करे छे तो वाटर कूल कंडेंसर छे एना मुख्य त्रन प्रकारों छे एक शेल एंड ट्यूब टाइप कंडेंसर बीजू शेल एंड कोईल अने त्रीजु ट्यूब इन ट्यूब टाइप कंडेंसर तो आ त्रण प्रकार ना कंडेंसर रो वाटरकूल कंडेंसर मा वग्रीर कुद करवा मा आवे छे एरकूल कंडेंसर मा अपड़े जोयू के एरकूल कंडेंसर ना पन तन प्रिटा प्रकारो छे एज रिते वौटर्गूल कंडेंसर ना पर्ण प्रीटा प्रकारों पाडवामा आवे छे जे पाइ किनो पेलो ज Hill & Tube Type Water Cooled Condengo नाम टेलमा मन्टे पडिव द hunting कि आ प्रकार Y bulky dependent राचयामा ये चवरत द सर्ण परल्द सर्ण चता कंडा dif आअवे चे сам एटले बहारनी तरफ शेल हो चे अने अंदनी तरफ ट्यूब हो चे एटले के ट्यूब अने सेह्यूक्त रचनाने काराने आ अंम सथ्थीत्वमा आभया एटले एने आपड़े शेल एन्ट ट्यूब टाइप वहाटर कूल कंडेश तरीके उळखियी चे तो आज ए आक्रूती दर्शावी छे एमा रेफ्रीजरंट जे छे कॉम्प्रेसरे जे गेस डिस्चाज कर्यो ए गेस कंडेंसर ना इनलेट द्वारा दाखल थाई छे अने ए गेस छे एक कंडेंस थाई अने लिक्विड सोरूपे बहार निकले छे अने कंडेंसर मा करेली साइड कवर नी रचना मा फ्रेश वोटर दाखल थाई छे इनलेट द्वारा अने ए पाणी उस्मानू शोर्षन करी अने गरम थाई अने आउटलेट द्वारा बार निकले छे एक यहवान मतलब ए के शेल एंड ट्वूब टाइप वोटर कूल कंडेंसर मा कूल चार इनलेट अने आउटलेट आपेला होई छे एटके चार कनेक्शन आपेला होई छे બે કનેક્શન છે તે રેફર્રીજન્ટ માટે અને બાકી ના બે કનેક્શન છે એ પાણી માટે તો આ જે બે કનેક્શનો આપે લા છે રેફર્રીજન્ટ અને પાણે માટે તો બંને ના એક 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 આઉટલેટ હોઈ છે એટે કેકે રેફ્રીજન્ટ આઉટલેટ આ એ કનેક્શન થયું અને જેવી સુ આહગ ધાતુની વાપરવા માવે છે અને કોપર જેવી ટ્યુબો નું ઉપ્યો કરવા થી ઉશમાનુ વેને જે એ સાર ઇરતે થઈ શકે છે અને અને જે ટ્યુબો છે એ ટ્યુબો માં પાની સરકુલેટ થતુવ હે છે અને શેલ दिमे दिमे नीचे नी शाइड एक ठोध आई छे तो आ रहेते वॉतर कूल्ड कंदेंसर छे एक आरिय करे छे त्यार पसी वॉतर कूल्ड कंदेंसर नो बीजो पेटा प्रकार छे अथो यह पयल आपड जुई है के इंटरनल कन्स्ट्रक््षन ए तले कvisor watercool kondesor नी आंत्रीक रस्टना कई तो watercool kondesor कई रते काप्रिया करे छे तो एनी आंत्रीक रस्टना नी अंवा नीजैए एक रेफ्रिजेंट इंलेट ना बीजू रेफ्रिजेंट आउटलेट अन्य पानी येज है ्आपानी माटी मित नेड़ ind이 शेल नी अंदर आसंख्य ट्यूबों गोठ्वेली होई छे अन्य आ ट्यूबों मां पानी सर्कुलेट थेतु ठतु वौटर इंडलेट जेट ये वौटर इनलेट द्वारा ठंड़ु पारणे कंडेंसर मार दाखल धाई छे कंडेंसर ना साइड कवर मां करेली विषिश्ञ रचनाने कारणे ए मात्र कंडेconom слож नी तमाम ट्यूबों पई के मात्र थोड़ी ट्यूबों मां ए पारणे सर्कूलेट थे अने कंडेनसर ना बीजा छेडें पहुंचे चे तो जैम कंडेंसर नी केपेसिटी वधारे एम नंबर ओफ पासिस वधारे इटले के पाणी जे छे ए पाणी कंडेंसर ना एक छेड़े थी बीजा छेड़े पहुंचे तो आज एक गती छे एक गती ने आपणे पासिस कहिए छीए अन्ने सामेंना छेड़े थी पाँचु मुल जेग्याई अथवातों मुल छेड़े प्रवेशे तो एने आपणे नंबर ओफ पासिस बेक यह छीए एटले एन वर धे थ हो हो के पाणी एक सैअड कवर मा थी बीजा सैअड कवर मा अन्ने बीजाँ把它 कवर मा ती पाच्छु मु परन्तु जो कंडेंसर मुटी केपेसीटी नू होए तो नंबरोफ पासीस बे अथमा बे करतावा धारे राखवरी जरूर उभी थाई छे तो आरे देन नंबरोफ पासीस द्वारा रेफ्रिजेंट औन पाणी आप बन्ने वच्चेनों कॉंटेक एरिया जे छे तेने आपने म महत्तम राखवानों प्रयास करवामा आवा छे औन आ कॉंटेक जो महत्तम रहे तो एने कारणे हीट ट्रांसपर बहुँ सारी रिते थाई शके छे अने हीट ट्रांसपर जो सारी रिते थाई तो कंडेंसेसर नी प्रक्रिया सारी रिते थाई अने कंडेंसेसर नी प्रक्रिय कंडेंसर नों आपड़े अभ्यास कर्यों बीजी एक अगत्यनी वाद के वाटर कूल कंडेंसर मां शेलेंट ट्यूब टाइप जे कंडेंसर छे ये कंडेंसर मां पाणी नो प्रवा बे रिते शक्ये बनावी शकाई छे प्रथम पेरेडल फ्लो अने बिजु काउंटर फ्लो तो रेफ्रीजरंट जे रिते उपर थी प्रविश्तो होई तो ए जे रेफ्रीजरंट छे ए रेफ्रीजरंट ना प्रविश्वाना मार्ग ने पासे थीज जो फ्रेश वाटर एटले के वाटर इनलेट कनेक्शन आपवामा आवेलू होई तो ए जे प्रवा छे एने आपड पेरेलल फ्लो वाटर कूल कंडेंसर तरीके उडख हिये छिए अने बिजो प्रकार छे ए काउंटर फ्लो एटले के रेफ्रीजरंट जाथी लिक्विड्स रूप मा आउटलेट थतो होए तो ए आउटलेट थवा ना पूर्शन उपर जो पाणी ने दाखल करवामा आवे तो एने काउंटर फ्लो नो नियम कहवामा आवे छे काउंटर फ्लो ना नियम द्वारा जे लिक्विड पार्टिकल्स मा वेपर पार्टिकल्स रही गया होए तो काउंटर फ्लो ना नियम द्वारा एने सो टका लिकीड मा रूपांतर करी शकिये छिए अने सो टका लिकीड मा पांतर थवा थी कंडेस्यसं छे ए 100% लई जई शकाये छे तो आ रिते आ शेल एंड टूब टाइप वाटर कूल्ड कंडेंसर कारिय करे छे त्यार पछी वाटर कूल कंडेंसर नो बिजो प्रकार छे ए शेल एंड कोईल टाइप कंडेंसर शेल एंड कोल टाइप कंडेंसर मा नो अभ्यास करता पहला अपड़े ए जे शेल एंड टूब टाइप कंडेंसर छे एनो साइड व्यू जो ये तो अहिया बहार नो जे रेड कलर नो पूर्शन बतावेलो छे ए पूर्शन छे ए शेल छे शेल सामाने रिते MS नी मजबुत शी साइड कवर खोली अने बतावामा आवेलो छे तो शेल नी आड़ी पूजिशन मा जुदी जुदी टूबो आपेली होई छे अने आ टूबो छे ए साइड कवर मा खुलती होई छे तो अहिया जू ये तो नंबर ओफ पासीस छे ए फोर होई त्यू देखाई छे तो जे कंड साइड कवर ने रचना तो साइड कवर जे छे एसाइड कवर निस रचनाने कारन ने पाणीनों फ फ लो छे ए आपड़े नमर ओफ पासीस बद दी शक्ये है अन्य सदस् JEFF और कुले कोईल टाइब कंडेंसर और गgeschिंसर अज़ार आ प्रास ऑंधिर है व più काईल के प्राकुले कंडेंसर moderate का années 25 क ऐसे होल्ण universe टोरतला आतना सथे जिआ क्टीवामा नेटसर ने पतर पधिए तो आपने जर्यांनथी सीन पड़ीेजें चरिब्योंसले त्यूब च्येलि पतेय हाँ हतथ गंडेंसर पची अपत्ची आपने सब्सक्राई वाड़ी कॉपर ट्यूब नी कोईल मुखवा मावा जे आ फिन्स वाड़ी कॉपर नी कोईल जे छे ए रेफ्रियंट अन्य पानी जे कोईल ली अंदर थी पसार थाहीरी हो जे बन्ने नो संपरकेरिया वद धर्वा माटे फिन्स नी रचना करेली हो जे कोईल नी उपपर जे जे एना द्वारा रेफ्रियंट जे बेरल नी अंदर पसार थाहीरे हो जे के जे शेल नी अंदर रेफ्रियंट छे ए अन्ने कोईल नी अंदर पसार थातु कूलंट बन्ने नी वच्चे नो संपरकेरिया वद जे अन्ने बन्ने वच्चे हीट ट्रांसफर थावा थी जे वे जारे कंडेंस थैया बाद एक अंडेंस थाया क्यों आफ़ी थाइच्छ शैल नी यच्व का सबरींड 25-303 श्मानल उस निыт दोड द़ार पानी वह लिखें उपर थी रेफ्रेंट आवे जे अने नीचे दी पाणी जाए जे तो जहरे भी बनने मीडियम क्रॉस फ्लू मा पसार थाई रहा होए तो आपने जम आपने गनिशाम सरे समझायू ए प्रमाने क्रॉस फ्लू ना कारणे आपने सौधी सारा मा सारू कंडेंसेशन मड़ी शक्या यहाँ आपने क्रॉसा फ्लू कंडेंस्यों आरा ते साथे साथे TOP प्रभान आकाराणें जे शैलेंट ट्यूब वहां ट्यूब्ट्यूभ आ अर MSN माड गाए तो जे जह ग समया होड़ आजे प्रमां म्हक्या में आपनोड पाणी मारे लізेख अंड थी यह स्च एर्यूठ टर्बुलेंट फ्लो आड़ू कंडेंसर यूज करवादी टर्बुलेंट फ्लो ना काराणे अशुद्धियो जेचे ए नड़िये नी अंदर पाइप नी यंदर जमा थती नथी अने पाइप समयन तर्ये जैनी साफ सफाई करवानी जरूर पड़ती नथी त्यार बाद बीजो प्रकार आवे जे वाटर कूल कंडेंसर नी अंदर ट्यूबीन ट्यूब टाइप कंडेंसर जेने अपड़े बिजा शब्दो माँ डबल ट्यूब कंडेंसर तरीके पन उळक्किये जे तो तेनी रचना अपड़े जोईश रक्ये जे आकरुती नी अंदर डबल ट्यूब कंडेंसर नी अंदर जे ट्यूब छे एक ट्यूब नी अंदर थी बिजी ट्यूब पसार करवा माँ आवेली होय जे जे मां अंदर नी ट्यूब माँ पसार थाय जे जारे बाहर नी ट्यूब माँ रेफ्रियेंट पसार थाय जे तो बाहर नी ट्यूब नी अ पसार थाशें कहले प्रवा फरतो फरतो गुडाकार स्वरूपे फरता फरता होफरता उपर सी तरफ टार मत आंसे ज़ी दमालों और कि पशासार थही प्राम सेशे कि बारता फिकि써 सीरों प्रुप आघाव न के cracks बाहर नी हवाना संपर्क द्वारा पन रेफ्रियेंट नू आपड़े कंडेंसेशन मेडवी शक्ये आथी बे प्रकार आपड़े कंडेंसेशन लई शक्ये एक तो छे हवा द्वारा अने बिजू पाणी द्वारा पाणी अंदर थी रेफ्रियेंट नू कंडेंसेशन कर से जा वेपरेटिव टाइप कंडेंसर तो आपने आकरुती मां जोई शक्किए जे एम एक केसिंग टाइप नी रचना होए जे जम कुलिंग टावर होए जे प्रकार नी एक रचना जे पने फाइद के अनि अंदर आपने पने कुलिंग टावर नो यूज करवो पड़तो न थी तो कंडेंसर नी रचना दर्शा आप्रमाणे साथी प्रथम उपर आपने फैन मोटर आने ब्लोवर आपे लाजे ए ब्लोवर द्वारा कुलिंग जे टावर नी अंदर नी हवा जे चे नीचे नी तरफ थी खेंचाई आने उपर नी तरफ वातावर मां छोड़ आमां होए जे OA त्यार बाद नीचे नी तरफ़ आप डिट एलीमिनेेटर्स आपे लाजे जे ड्रिफ्ट एलीमिनेटर्स नो उप्योग जे पाणी नी साथे पाणीने बिंद होग जे स्प्रेई नोजल द्वारा नीचे कोईल्स मुखेली जे गरम कंडेंसर नी कोईल्स नी उपपर स्प्रेय नोजल द्वारा बाहर नू ठंडू पाणी स्प्रेय करवा माँ आवे जे आती आ प्रेय नो जे ठंड़क छे एक कोईल ले मले जे अन्ने कोईल नी अंदर पसार था तो गरम रेफ्रियेंट अपने ठंडी करवा माँ आवे तो एननुक अपने नी तरफ जो ये तो टावर नी रचना नी अन्दर आपणा नी नी अर इनलेट आपे लू जे उपर नी तरफ फैन ब्लोवर्स चे एर खेंचवा माटे उप्योग मा लेवा जे आज एर चे वातारनी हवा एर इंवाडी जग्या मां थी अंदर पसार थाए अने त्यां थी काउंटर फ्लो मां के पाणी नीचे नी तरफ आवे जे अने हवा जे ये नीचे दी उपर नी तरफ पसार थाए अथी बन्ने ना साम सामे फ्लो ना काराणे आपने कुलिंग इफेक्ट वधू सारी रिते मड़ी सके तो कंडार जोईजान ये एफिशेंसी जे शेलन ट्यूम टाइप कंडनेंसर केंगेस कोहील टाग्ड़ी ये तो नीचे वोटर पंप आपेली ये वं пой आ सके किनितों में परींसा अट नीचे बेजीन मां जमा थाए तो आ अशुद्यों पंप ने जाम ना करे के उपर जेने स्प्रे नोजल्स ने जाम ना करे आ कराने अपने आगर स्ट्रेनर मुखे लो जे स्ट्रेनर इटले वन टाइप ओफ गाणी जे पाणी नू फिल्टरेशन करी ने पंप मां मुखले जे आधी एखंप नी आंथे पाणी आवे एकदम स्वच पाणी आवे चोखः पानी आवे और शुषफण पाणी आवे और ये लाम्स में शुद है लाबहा समया सुद्या जोड़ीन्स प्री हूपरेशन साथे आ पाणीन उप्योग करी सक्की इसाथे साथे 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 एक फूsty आमें जोई शको जो वाटर संप नी अंदर जे गोडा का रचना देखाए ये फ्लोट वाल मुखे लोजे तो फ्लोट वाल जे छे एक टाइप नो बॉल वाल छे के जे थी आपड़े पाणी जे बार्थी आओ तू पाणी एन्ने लेवल नूँ बेजिन नी अंदर जे पाणी यहां पाणी इंषरियायात कैंटीने रह सक्के जेप अ थर्ण आँए वेपरवेटिव टाइप कंडेंसर हवे जो ये आपने बद्दू जो ही लिद्धू के वाटर कुल कंडेंसर के वाँ होए एर कुल कंडेंसर के वाँ होए इवेपरेटिव टाइप कंडेंसर के वाँ होए तो हवे आ बनने टाइप एर कुल कंडेंसर अने वाटर कुल कंडेंसर बनने मां मुख्या डिफ्रेंस यह समझ थोड़ूग जरूरी बनी जाए तो ए विश्य आपड़ा जानेशु के एर कुल कंडेंसर अने वाटर कुल कंडेंसर तो सव प्रदम तफावच चे के एर कुल कंडेंसर जे छे एनी एफिशेंसी वाटर कुल करता ओच हो आना काराण एनी साइज मूटी होए यह यह दमें रचना जुओ तो ए रचना मां तमने साइज मां मूटू देखा से जारे वाटर कुल कंडेंसर जे एफिशेंसी वाड़ा दर आवाजे आथी जे बी कंडेंसर वादार एफिशेंसी वाड़ू असे तो निश्चित टनेजनी कैपेसिती वाड़ा कॉम्पलेसर माटे आपड़े एए साइज नानी जोई शे जारे एरकुल कंडेंसर असे निश्चित टनेज मांटे तो मूटी साइज नो को कंडेंसर जोई त्यार बात बिजो मुद्धो आवे जे के रचना सरण छे एरकुल कंडेंसर जे आपड़े आगर आकृती मां जो तो एनी रचना नहां एकदम चंश्रक्षेन जतील बनेजे साथे साथे इनी किममत पर तो घ्वेस्ट वन जयाए से में आप प्ळक्शन टोच्ट वत्ती जब्ते प्रदक्शं कोश्ट्सट्सना काराने इनी प्राण भी किममत आपने वधू पड़ से एर येर कूल कंडेंसर जे जे छे ए एर कुल कंडेंसर ने आपड़े सारी इड़ते साफ सफाई करी शकी जारे वाटर कुल कंडेंसर जे यह एनू मेंटेनंस करवु होए तो जारे अनी अंदर पाणी पसार थाई रही हुझे तो नडियों नी अंदर स्केलिंग जमा थी जाए जे खार अशुद्यों बदू जमा पड़े त्रीजों मुद्दो एर कुल कंडेंसर मांटे छे के हवा नी अवर जवर करवा मांटे मांटे मां कोई प्रकार नी पाइपिंग मी जरूर पड़ती नाथी आपड़े जो यह ए प्रमाणे फिंस मुके लिए फिंस नी पाचड कांतो फैन मुके लो है जे अथा ने बदा नी अंदर आप्ड़े जो है के पाणी नों प्रवा जरूर छे आनने पाणी ना प्रवा ठीज आपड़े कंडेंसेशन लाइ सकी यह तो यह पाइपिंग नी जरूर पड़े जह आठी पाइपिंग नी द्रस्टी यह पाणे थोड़ी कॉंप्लिकेटेड रचना बनी तो अंदर जेक्षार जमा थाई रहे हो जे तैने फाउलिंग इफेक्ट ये तैना विसे आपने थोड़ू डीटिल मां आगर समझी सुझी सुझी सरसाथ है पर अत्यारे चोथो पॉइंट आपने लिए के खवान तो खवान अने फाउलिंग इफेक्ट पाणी नो यूज थत एनि sold our वाटर गूल कंडेंसर जेखे आणीखारे तो गणीघ थिफ्षी नतीना एंडीट्राससफेर यूज आपसटा फुबूच चैंहिं डिटनासफेर यूज भासलेंगे वांदै रही होगरे qb जारे एरकूल कंडेंसर मां अपने हवा नों उप्योग करवाना आपने हीट ट्रांसफर क्यपैसिटी उची मड़े यह त्यार बात चत्हों मुद्धों जे के पांच टन करता उची कैपैसिटी दरावत्तू जारे सिस्टम हो आपनों रैफिरेशन प्लांट हो तो एन्नी अं अबर बसेंट कॉधा घ्लाऊरा शघया मिया टंडट कांटेंटूब पाणी एक सर्मान रिते ट्यूब्स नी अंदर थी पसार थत्तू हो आने काराने पाणी नो एक धारों वेग रहे जे अने युनिफर्म कंडेंसेशन अपने मिलवी शक्किये जे तो हाल अत्यार सुधी आपने जोयू के वाटर कुल कंडेंसर कोने के वाए कंडेंसेशन नी प तरीगरम थैलापानी फारी ती जो री- comesते एनो UC ragefour हां दो आपने कलींगटावर जरूरी ए गरें सब्सक्वात ने ठंडू करवा क्ल्हा वां तो कुलिंग थावर ने यूजर्णावत वाटर सिस्टमचे अपने जोईश्वाकुर्तीनी अंदर के प्लेट टाइब हीट अक्सेंजर के प्लांट ना जे हीट अक्सेंजरumanा थी गरम ठायलू पाणई कुलिंग तावर नी अंदर उपपर नी तरफ थी पसार करवा माँ आवे जै Canadian पसार थैलू पाणि उपर ती कुल्िंग टावर माती नीचे पड़े जा सक poker हीटे एक्सेंजर ने जग्या आपने कंडेंसर्स गड़ंपानि ने उपर के त्रफ कुल्िंग टावरी कोलिंग टावर किग तेलों यहां है बहार थे थेम्दस नेसाफर सुपीज क्पुपZe संतली प्रतम परक्र बॉड़या थो सफया पाणी प्रतम है जत थो इसली कुलिंग तावर नी करवो निला डाड़ ये 합니다 सब्सक्रानी सब्सक्रावल परक्रेम मीठाय जोब है जोली सातायातों प्रॉसेस चीस पुषिए कि सट्रेंट कोदिश सोल्णीह बनीश calm communist तुर्वे जोगी मिल revenue सोल्टी बीच में सेलो ब Same सब्सक्राइब करेंग होगी की कीे जारी लिए अनने कीसuit मेट हाँ वेग बत्व दसेल थिचाँ परने जानें gucken वातावर नूग वेट बल्ब टंप्रेचर डव्ट मीमंज वेट बल्ब तो वातावर नूग टेंप्रेचर जीतलू ओछ हो हशे य्टलू आपने कुलिंग इफेक्ट वधुसारी मरसे जो वातावर टेंप्रेचरस हँसे तो आपने हीट ट्रांस्वर रेट ओछ हो मली शक्ये जे तो आधाया फैक्टर्स त्यार बाद छे कुलिंग टावर्स ना प्रकार्स जे आपड़े श्री गंश्यां भी पासे थी आगर विस्त्रूत जानी शुँ शायब ही जयमकोई कि फावलेंग फैक्टर्स तो वाटर कूल कंडेंसर मां जे पाणे नुँ सरिकुलिशन करवा मां आवे छे ए पाणे जुदा जुदा प्रदेश्व मां जुदा जुदा प्रकार्नु होय छे येटने के पाणे नी गुणुवत्ता जे छे ए जुदा जुदा प्रदेश्यों मां मलता पाणे नी गुणुवत्ता उजुदी जुदी होई छे आज ए गुणवत्ता छे ए गुणवत्ता माँ पाने जे छे ए पाने माँ क्षार नू प्रमाण पन होई छे तर दुप्रांत अंदर खरीज द्रव्यों पन द्राव्य थहला होई छे अन्ने आ खरीज द्रव्यों तेम बदे क्षार पाने माँ द्राव्य होवा थी ए पाने ज परतो ज곡 श् Huge जहा हुश खेर मेरें तर्कूली शुम्हाच्ण hr प्रवावs अवचकी刑 नाटेश्य जो परने वकूनफा शें А१ रहतो बहुत क्वाश हो प्रवाह शुम्हाट खालें रही तो आधिनी प्रक्रीमेदा शुम्हारा मेरें तर्कूलीद स्या द्वीध, फावलिंग इफेक्ट छे ए फावलिंग इफेक्ट पाणे मां रहेला ख्षार अने त्यमां रहेल खनीज द्रव्यों ने आभारी छे तो ज्यारे कंडेंसर नी डिजाइन करवा मां आवे तो त्यारे कंडेंसर नी डिजाइन मां फावलिंग फेक्टर तरीके अमुग गणवां मां आवे छे तो जन्रली जे वाटर कूल कंडेंसर मां कौपर नी टुबो वापरवां मां आवेली होई तो ए कौपर नी टुबो मांटे फावलिंग फेक्टर्स चे ए पॉइट फोर टाइमस जिरो 95 मिटर स्क्वेर सेकंड किलो जूल तरीके लेवां मां आवे छे अन्य जो वाटर कूल कंडेंसर मां कंडेंसरीं टुबो तरीके स्टिलन उप्यो करवां मां आवेलो होई तो एनो फावलिंग फेक्टर छे ए पॉइट थी टाइमस जीरो 18 मिटर स्क्वेर सेकंड किलो जूल तरीके लेवां मां आवे छे तो आ थाई बात फावलिंग फेक् कुलींग टावर जे छे एनना मुख्य भागों मां पेलो जे भाग छे एए ड्रिफ्ट एलिमिनेटर्स तो आ ड्रिफ्ट एलिमिनिटर्स छे ए कुलीं टावर ना सवथी उपर ना भागे लगाडवामा आवेल होई छे ड्रिफ्ट एलिमिनिटर्स छे एनु मुख्य कारिय हवाना वेग साथे जे पाणीना नानाना बिंदुओ जता होई एने रोकवानू छे अन आ रोकवानू कारण ए के कुलीं टावर मां शक्य एटली पाणीनी जडब घटे तो ड्रिफ्ट एलिमिनिटर्स छे ए हवामा चाले जता पाणीना बिंदुओने रोकवा माटे नी एक रचना छे जेने आपकोडे ड्रिफ्ट एलिमिनिटर्स तरीके उड़खिये छे त्यार पशी एर इनलेट तो कुलीं टावर जी छे ए कुलीं टावर मां बहार नी हवा एटले के फ्रेश एर चारे बाजू थी दाखल थाई छे अन्य आज ये हवा छे ए हवा रेफ्रिजेंट नी एटले के पाणी नी उश्मानों सोशन करी अन्य उपनी तरफ चाली जाई एटले के एर इनलेट छे ए हवा ने प्रविश्वा दिवा माटे नों एक मार्ग छे त्यार पच्छी 30 अगत्यों नों मुद्दो छे लोर्स तो लोर्स जे छे ए हवा ने एक समान रिते दाखल थावामा अन्य स्प्रेथ हैलू जे पाणी छे ए वेगने कारणे कुलीं टा अन्य लोर्स नों जे स्लोप छे एक कुलीं टावर ना बिजीन तरफ आपेलो होई अटले ए बिजीन ने कारणे ए पाणी बिजीन मा पड़े अन्य पाणी शक्य एटनी घट उछी पड़े एटा माटे लोर्स नीटरस ना करवा माविली होई छे त्यार पच्छी नुछे तो कुणेञार मा थी जे होट वोटर यटले के गरम पाणे कुलीं टावर मा प्रक्रवेश्य छे तो ए गरम पाणे हेडर द्वारा प्रवेश्य छे अन्य हेडरनी चारे बाजुए नानी नानी पाईपो लगावी आन्य स्प्रे नुजलो फीट करवा माविली होई छे असंख्य नानाना बिंदुव मा वीभाजन थाई छे अन्य ए पाणी छे ए बेजिन मा निचे पड़े छे अन्य आज प्रक्रियादर्म्यान फ्रेश एर जे छे ए फ्रेश एर कुलीन टावाना निचे निचे नितरफ ती दाखल थए अन्य गरम थए अन्य ऊपनितरफ जाए एटले एनो अर्थ ए थव के गरम पाणी ना असंख्या बिंदू निचेनी तरफ गती करे छे अने ठंडी हवा छे ए निचेनी तरफ थी उपनी तरफ गती करे छे अटले आ रिते काउंटर फ्लो ना नियम द्वारा अबन्य वच्चे उश्मानी आपले थाई छे अने रेफ् फेन नो उपियोग करवा मा आवतो न थी पन तु मिकेनिकल ड्राफ्ट कुलीन टावर होई तो एमा फेन नो उपियोग करवा मा आवे छे तो मिकेनिकल ड्राफ्ट कुलीन टावर छे एमा फेन छे ए फेन कुलीन टावर नी उपर अथ्वात कुलीन टावर नी साइड मा पुरिकाल करें चे एटा फेन चे ए फोर्स्ती हवानू सर्कुलेशन करवा मां मद दुरूप थाई चे त्यार पसीनों जे चे ए फ्लोट वाल तो कंडेंसर जे चे एकंडेंसर मां अवाने कारणे अने तद उप्रांत पाणे बास्वी बहुन था एने कारणे थोड़ा गणा आउशे पाणे नी घट पड़ती रेती होई छे तो ए जे पाणे नी घट छे ए पाणे नी घट वाल वद्वारा पूरी करवा मा आवशे जैरे बहारनी हवानों वेग वधू होई त्यारे स्प्रेत थतु पाणी छे ए स्प्रेत थेलू पाणे वधू वेगने कारणे वात विज़िन मां फाणीनों लिवल उछुत तकुत्तू जाई छे तुन अलिवल उच्छू न ताइ ए यिथा माटे फ्लोट वाल ना उप्यो करवा महां आवाशे सुदू कुलीन टावर मां पाणिनों लिवल निचू जाए तो फ्लोट वाल ना छेडिल लगावेल बोल निचो जाए छे अन्य ए बोल निचे जवाने कारणे फ्लोट वाल ओपन थाए छे अन्य ए फ्लोट वाल ओपन थवा थी वाटर मेकप लाइन चालू थाए छे अन्य कुलीन टा अने फ्लोट ओल उचका वाथी पुताने नियत पुजीशन मा आवी जै त्यारे वाटर मेकप वाल छे बन थाई छे अने नौ पाणे आवतु बन थाई छे त्यार पछी नो जे मुद्दो छे ए उवर्फलो तो संजोगो वसा जो फ्लोट वाल खराब थाई गयल होए तो एने कारणे वाटर मेकप लाइन द्वारा कूलिंटावर मा जो सततत पाणी अंदर प्रविश्या करे तो एक समय एव आवज है के कूलिंटावर पाणी दि भराई जाए तो ए बराई और ये पाणी आज वाजु फेलाए और आजु बाजु फेलावाने कारणे त्यां गंद की अफ्ला नीस्चित लिवल थी वहदारे जो पाणि नू लेवल था है तो ए लेवल नो जे पाणी छे, ए पाणी छे ए ओर फ्लोत द्वारा बहर निकले। एटले के ओर फ्लोच चे ए वहदार ना पाणि निकाल करवामाटेनुं साधन्च छे। त्यार पशी आवाचे पेकिंग अथ्वा तो फिल अथ्वा तो बफेल्स तो हवानी साथे पाने ना बिंदुनों जो संपर्ग एरिया छे ए वधर्वा माटे पेकिंग अथ्वा तो फिल अथ्वा तो बफेल्स नों उपियो करवा मावाचे तो आज ये छे ए कॉंपोनेंट टावर ना उपना पुर्षन उपर्थी स्प्रे थाई छे अने क्रम शह ठंडू थाई अने बेजिन मा एटेके निचिन तरफ एक्ठू थाई छे तो ठंडा पाणिनों संग्रक करतु जे साधन छे एने आपड़े बेजिन कईये छे आ बेजिन मा ठंडू थाईलू पाणे एना छेडे वाल आपेलो होए अट्वे ए वाल ने ओपन करिये आटले कुलिंग टावर मा जे कोई पाणी छे एपाणी सतर देन थेई जाए औने एम करवा थे कुलिंग टावर खाली थेई जाए औने एनुझे सर्वी सिंग छे ए सर्वी सिंग करवामा सरल तारे एटला माटे देन वालनों प्यों करवामा आवे छे हवे जुये टाइप्स ओफ कुलिंग टावर एटले के कुलिंग टावरना प्रकार तो कुलिंग टावर जी से एकुलिंग टावर ना मुठ्य बे प्रकार पाडवामा आवे छे पेलो प्रकार से ए नेचरल ड्राफ्ट कुलिंग टावर अने बिजो प्रकार से ए मिकेनिकल ड्राफ्ट कुलिंग टावर तो नेचरल ड्राफ्ट कुलिंग टावर मां मात्राने मात्र कुद्रती हवाना वहं द्वारा कारिय करवामा आवे छे जरे मिकेनिकल ड्राफ्ट कुलिंग टावर छे त्यां हवानो तो उपियो करवामा आवे छे परंतु कुद्रती नई परंतु बल प्रिरित हवानो उपियो करवामा आवे छे तो एनो अर्थ ए थयो के जे कुलिंटावर कुद्रती हवाना वहंद्वारं कारिये करता हो उपियो कार्य चार्ट कुलिन टावर एक दःधेर हुआमें, जिसरों भकले कारमा है. तो भकले हैं, परीफ्रीहले हुआ पaskर्डी हुआ आज पनिन रिख्दनी अम्यक्ताओं पहले है। टुम्हर सबते को हुआन में यह से बैक gri हऊने रतालन, में जिल ध Bri आ보 जो पार हो, तो आज एस रचना थाई एना प्रकारों थाया ए प्रकारों माँ बिकेनिकल ड्राफ्ट ना बे पिटा प्रकार जिये छे ए बेट पिटा प्रकार माँ इंडूस ड्राफ्ट कुलिंग टावर माँ अने फोस ड्राफ कुलिंग टावर माँ फेन नी अलग-अलग गुठवनी न अलवर से 8 बहते हभर प Ahук dollar मात्र कव्रती हवान वहं द्वारा कारिय करें छे क्यों के स्प्रेर नूजल द्वारा गरम पानी चे यह च युक सब्सक्राइब दमेवराँची लिगी अहीं के लकुनेस इलिके लोकिते हां सेनलाइब देशपी दुनारों आपने वालस न सबावा। तो आर जे रचना थाई ए स्प्रे फिल कुलीन टावर ने त्यार पस्षीनों बिजो प्रकार छे अन्य ए प्रकार जोईए ए पेला एना फाइदाओ जोईए के कुद्रती हवाना वहन द्वारा जे कंडेंसर कार्या करता होई छे एटके कुलीन टावर तो एक कुलीन टावर ने मुख्या फाइदाओ काया काया छे? स्प्रे फिल कुलीन टावर ना मुख्या फाइदाओ मा पैलो फाइदो के आज एक कुली अने एनी आविशेपण सारू रहे छे त्यार पची विजो जे टोपिक छे लांबा समय सुधी एनू ओपरेशन शक्य बने छे कांके कोई मुविंग पार्ट्स न होवा ने कारणे ए कुलीन टावर छे ए बगरतो नथी अने लांबा समय सुधी सतत कारियरत रहे छे त्रीजू छे अवाज नू प्रमाण ओच्छू कांके गती करता कोई भागो होता नथी अने एने कारणे ए जे कुलीन टावर छे एनू ओपरेशन छे ए साइलेंट एटले के शांत रहे छे फेन नव वपरातो होवा थी पावर कोस्ट अच्छी एटले के कुलीन टावर छे एमा कोई mechanical के electrical इस्टुमेंट वापर्ता न थी अने ए नव वापरवाने कारणे एनो जे पावर नो भियाई छे ए थतो न थी एटले के आप्रकारना कुलीन टावर छे एनी पावर कोस्ट खुबज उची छे अने अगाव कईयुतें के कोई mechanical parts पण नव अपराता हुआ ने कारणे आग cooling टावर छे एमा mechanical फिल्योर पण बहु उच्छु थाई छे अने हवानू री सर्कुलेशन थतू न थी एटले के हवा एक वाद फ्रेश एर अंदर दाखल थाई तो ए जी हवा चे ए गरम थाई एना बार चाली गए तो ए अवाना री सर्कुलेशन नों कोई प्रश्ण रहतो न थी अने तदन साधी अने सरल रचना धरावतू हवा थी एने operating cost जे छे ये पंठ खुबज ओछी छे तो आ बात थाई स्प्रेफिल कुलिंट टावर ने अने एना फाई दाओ ने त्यार पसी एवा ना गेर फाई दाओ जोई ये तो गेर फाई दाओ मां सवथी पेलो के टावर ने घणी उंचाई ये मुखवो पड़े शे अटले क्यावानों अ आ कशाई पेलो पस्प्वार correct आ गेर फ्वेले क टाई चा-पक टऊइकड के अ मात्र कुदरती हवाना वहन द्वारा आ कुलिंट टावर कारिये करतो हुआ थी हवानी अवर्जेवर जियां वधू रहती होई एटले के height उपर cooling tower ने install करवो पड़े शे एटले वधारे height जीये चे ये वधारे height उपर आख cooling tower ने install करा तो होवा थी एने आपडे एक drop गणे शकाए कांके जिटली उचे उपर cooling tower होए तो एटली उचे उपर गरम पाणी ने पहुचाड़ू पड़े अने ठंडू पाणी छे एने पन नीचे लाव उपड़े बिजों छे सर्वातनी कीमत वद्धू कानके हाइट उपर लई जवा थी पाइपिंग वर पन खुब लांबू करू पड़े छे अतले इनिशियल जे कोस्ट छे ये सर्वातनी कोस्ट आप्रकाना कुलिंग टावर मा वधारे रहे छे त्यार पछी कुलिंग टावर जिये छे ए वधारे हाईट उपर होवा नकारने पाइपिंग अन ediyor वदो खर्च छे ए वधवा थी एने ज़े पंपिंक कोस्ट छे ये पंपिंक कोस्ट पन वधे ज़ने उपर नपर आपनी पनी ने पुपीयों करवाँ है तो भज़ारे सकते संद्यक्रावार थे पनी संद्यक्रावार्य में देट वह करें अने वाताओनू तापमाण पन जुदी जुदू है छे तो एने कारणे पन उष्णतामान मां सतत वदघड़ थती रहे छे त्यार पछी उपर जे च्छत उपर एने मुक्वा माटे नी स्पेसिफाइड एटके खास जगिया जुए छे अने एक खास जगिया मां एने इंस्ट चोल करवो पड़े छे त्यार पछीनों टोपिक छे असरकारक्ता एटले के मात्र कुद्रती हवाना वहन द्वारा ओपरेट थता होवा थी एनी असरकारक्ता जे छे ए फ्मिकेनिकल ट्राफ्ट कुलीन टावर करता प्रमाण मां ओछी छे अने पाणिना उष्णतामान मां म मिकेनिकल ट्राफ्ट कुलीन टावर छे एना बे प्रकारों आपने जोया के एक इंड्यूस ड्राफ कुलीन टावर अने बिजू फोर्स ड्राफ कुलीन टावर तो पैलो जे प्रकार छे एना अपने इंड्यूस ड्राफ कहिए छे औने बिजूस ड्राफ कहिए छे तो इंड ये कुलिंग्टीर टावर मा फेन कुलिंग्टीर टावर ना उपर ना भागे गोठवेल होए तिवा कुलिंग्टीर टावर ने आपड़े ए ठंडा थैला पाणी नो संग्रह करें छे ठंडू थैलू पाणी छे ए पंप द्वारा एटले के कंडेंसर वोटर पंप द्वारा सक करी अने कंडेंसर मा मुकलवा मावे छे अने कंडेंसर मा आ पाणी छे ए सरक्यूलेट थै अने रेफ्रिजन्ट ने उसमानू शोशन करी अने गरम थै अने कंडेंसर ना उपना भागे प्रवेशे छे तो आज ए गरम पाणी छे ए उपना भागे थी स्प्रे नुजल मा थी पसार थाई छे अने स्प्रे नुजल मा थी पसार थाया पछी ए पाणीनू स्प्रे थाई छे अने स्प्रे थावाने कारने पाणीनू असंख्य नाना नाना बिंदुओं मा विभाजन थाई छे अने ए पाणी बेजिन मा निचे पड़े छे साइड मा जे रचना करेली छे तो ए जे लोर्स छे ए लोर्स माथी बहारनी फ्रेश एर सक थाई छे अने ए जे सक थेली अवा छे ए उपनी तरफ गती करे छे उपर जे फेन आपेलो छे ए फेन बहार नी फ्रेश एर ने सक करेशे औने पाणी नुँ उष्णता मान जेशे एनु शोशन करी औने गरम थाइन हवाने उपर धकेले छे इन्डूस डाफ कुलिंटावर मां फ्रेश एर जेशे ए फ्रेश एर बहार थी निचेनी तरफ थी दाखल थाई छे औने उपर नी तरफ बहार निकड़ी जाए छे तो आ रिते आ इन्डूस डाफ कुलिंटावर कारिया करे छे वे पसिनो जे प्रकार नो आपले otive कुलिंटावर न अन्य एक लाबह कार थी तो पाणी न लोजड गंट्रोल शक्ये छे एटले के आ प्रकार्णुजे कुलींटावर छे एक बंध आवरण धरावे छे अने आ बंध आवरण नेकारणे पाणीनों क्लोज कंट्रोल शक्य बने छे बिजू छे ओछो पंपिंग हेड काण के हवानों वेग छे ए पंखा द्वारा ट्राप्त करी शकातो होवा थी आ कु इंस्टोल करी शकाई से वाटरकूल कंट्र शर नी नजिक संट्रोल शक्याई से इतला पंपिंग हेड जे आ पंपिंग ध। नग गुठ भोवा तो प्लेट जेग्या पर पंपिंग गुठी शकातों होवा थी, पंपिंगेड उचो थाए थे। फैन ने कारणे आज ए कुलीन टावर छे ए कुलीन टावर नी साइज जेछे ए खुबज कमपेक होई छे। यह लेका खुबज नानी साइज नो कुलीन टावर होई छे। त्यार पसी हवा जेछे ए हवा फैन पुष्कल प्रमाण मां उपलब्द होई यह जीगाए एन आपड़े इंस्टोल करवानी जरूयात रेती नथी। एटले के कुलीन टावर जियां इंस्टोल करवानों होई त्यां लोकेशन नी अगत्याता ए एक तो बदो अगत्यानू परिबर नथी। आपड़े कार्यक शम्ता छे ए निच्रल जेछे हवा द्वारा जे कार्यक करता कड़ कुलीन टावरों छे एनी सर्खामणी मां खुबज वधारे छे। अन्य पवन नी दिशा अन्य गती आ कुलीन टावर असर करी शकता न थी। कानके पवन नी गती जेछे ए पवन नी गती आनो पर असर करती न थी। फैन जेछे ए फैन ने मदद थी बहार नी फ्रेश एर ने सक करवा मायावे छे अन्य त्यार पचे ने डिस्चाज करवा मायावे छे। तो आ थाया इन्डूज डाफ कुलीन टावर ना फाइदा। अवे एनी सामे एना गेर फाइदा हो काया काया छे एन आ इलेट्रिक मोटर छे ए मोटर अने तद उप्रांत फैन नी ब्लेड एना पोताना मोशन ने कारणे आ कुलीन टावर मां थुड़ा घणा उंसे वाइब्रिसन रहे छे। त्यार पची फैन मोटर नों उप्योग थतो होवा थी पावर कंजेप्शन जेछे ए जरा वधे छ त्यार पची वधार पड़ता इलेट्रिकल अने मिकेनिकल भागोने कारणे एनू फेल्लियोर जेछे एलेके मिकेनिकल फेल्लियोर ये पण वधू रहे छे। तद उप्रांत त्यानू मेंटेनंस अने त्यानी ओप्रेटिंग कोस्ट आ पण थुड़ी प्रमाण मां वधार कोलीन टावर नी जी नूजल चे ए ए नूजल तरफ पॉंचू ये पण थुड़ी अगरू छे अन्ने कोलीन टावर मां जारे पानी स्प्रेथ हतो हो त्यारे समय जता एम्मानोके एनी अंदर पानीनो श्केल जामें छे अन्ने ए स्केल जाम बाती नूजल ने साप करवानी जिर्वात उभी थाई जे अट दरेक नुजलो छे एनु मेंटनस पन हाइट उपर हुआ ने कारणे नुजलो शुदी पॉंचू ये पन थुड़ू अगरू छे अने त्यार पच्छिनों मुद्दो छे हवानी वधू गती ने कारणे धूल तथा कच्रो आवनी शक्केता शिद्धाई शे, फेन और फेन मोटर गरम भेज़वाली हवा थी असर पामे शे, तो कुलिंट आउद नी रचना उपर थी आपने जोई शेकी एचे के गरम हवा और भेज़वाली हवा ए फेन उपनी तरफ धकेले शे, और उपनी तरफ मोटर और एणी ये बलेड़ों लांबागाडए अस्तर थाई छे तो आ थाया इंडूस्ट ड्राफ्ट कुलींग टावर मां लोकेशन छे एक युलींग टावर ना टोप उपर एटले के कुलींट टावर ना उपर ना भागे गुठवेलू होई छे तो जे कुलींट टावर मा फैन नू स्थान कुलींट टावर ना सवथी उपर ना भागे होई एवा कुलींट टावरों ने आपडे इंडूस डाफ कुलींट टावर तरीके उडखिये छे अने त्यार पसी बिजा जे पंखानी रचना से एमां साइड मां जे कुलीन टावर मां पंखानी रचना करेली होई तो ए प्रकारना जे कुलीन टावर छे तेने आपडे फोस्ट ड्राफ्ट कुलीन टावर तरीके उडखिये शिये तो आपडे त्यार से एमां पंखानी टावर तो आपडे पंखानी रचना करेली होई तो आपडे शिये मित्रो आपडे अत्यार सोदी ये कुलिन टावरs जोई लीगली र zwt आपने आगडवदी शु फोस्ट ड्राफटड़ कुलिंग तावर तरफ तो फोस्ट ड्राफट कुलिंग तावर एनू नाम अज बताड़े जे ए फोस्ट्थी और ने अंदर धकेली रए भुचवा भुच्यों प्रॉरफ दिकेनार गवॠ हेंड़ कीक हाशे में उस्षयक प्रॉलीक फिट So इस प्रे नुजल मा थाई ने फिल्स उपर पड़े फिल्स अने बेफल्स जे आपने सरे समझावु ए प्रमाणे संपरकेरिया वधारवानु काम करे जे फिल्स एक प्रकार ना मट्रीयल छे जे फ्लैट सपाटी दरावा जे तो अपनी उपर पाणी ना बिंदू पड़वा पाणी नो संपरकेरिया वधी जाए जे हुआ नी साथे आने पाणी फैलाई जाए जे आपनी बिंदू सरूपे थाई ने नीचे पड़े जे जे बहार नीचे थंडी हवा छे ये पंखा द्वारा उपनी तरफ मुकलवा मा आवे जे उपनी तरफ सौथी उपर आपणे जो dyさथे खोँचाई ने बहार नी हवा मा जत्तु रहे जे आह परीस्थिती नर मे बने भाण है इह मांते आपणे ट्रिफ्ट ऐलूपीयोग कर רबाल ट्यार बाणी पैकिंग आने फिल्स पैकिंग आने फैर्स पाणी पाणी नो संपर्क चे ए वधारवा माटे उप्योगी छे त्यार बाद नीचे मेकप वॉटर कनेक्शन आपेलू छे जे पाणी इवेपोरेशन द्वारा कुलिंग टावर माथी ओछू थाई गयुजे त्याने आपड़े मेकप वॉटर द्वारा फ्लोट वाल नी मद राविय चेक करऊ होया तो ये समय पाणी उसेंपलिंग मि उफ्योग क chef चेयादी आपने पांडी नो सेंपलिंग लाई ने एनपड़ा शंट्धियों केची एमा प्रहान के अन्य असुद्यों प्रहान केटि आपडु आपने चाकप सिश्कियास सामनेयरी दे सात थी पी ज जारे पन कुलीं तावर नुँ सर्विसिंग करूए अथवा मेंटेननस करवा माटे पाणी खाली करूए तो ड्रेन वाल आपणे खोली दिये जे अन्य वधारानु पाणी टोटली आमाती बेजीन माती खाली करी देवा माँ आवे जे नीचे सवथी नीचे cold water connection आपेलू जे जे कंडेंसर नी अंदर पाणी मुकलवा माटे वपराए जे आजे गयाए पंप मुकवा माँ आवे जे अन्य कंडेंसेट पंप द्वारा जे ठंडू पाणी छे ए कंडेंसर नी अंदर सर्कुलेट करवा माँ आवे त्यार बाद फरीत फैन उपर मुके लो तो साउथी पहलो मुद्धो आपड़ेमा जोए के वाइब्रेशन खुब वधू आउतु तो साइंटिस्टों के विच्छारियू के आवे आको इंडियूस ड्राफ्ट कुलिंग टावर करता के एडवांस कुलिंग टावर सोध हो पड़ से आथी फोस नींदर फैनने उपर दिलाई निचे लावी दी जो जगरां निस्बीर नने सॉलिड फांडेशन बणावही द्या साउलिब फांडेशन कॉंक्रेट नाफंक्रों इंडियूस कर देवा मा वा awards आथी आपड़ने फैन वांटे फैनन अननु अवाज आभ एबाने सिस्टम सुधी पहुचवू अगरू तु वच्चे बैफल्स आवी रहा था अब दा काराणों सर आपने नोजल्स ना इंस्पेक्शन माटे के कुलिंग टावर ना इस्पेक्शन माटे के फैन नी सर्विसिंग माटे उपर चड़ू ए अगरू थाई रहा थू जैरे आपने कुलिंग टावर मां उपर नी तरफ फैन मुखे लो ना थी आधी फैन नू इंस्पेक्शन करूए मोटर इंस्पेक्शन करूए तो आ बदू आपने स्वरड रहे जे साथ हो साथ मैंटेनेंस नी द्रश्टी है जुए तो पन आ कुलिंग टावर आपने इंडियूस डाफ् कुलिंग टावर न एक गेरफाई दो जान्यों के गरम ने भेजवाड़ी हवा फैन नी उपर थी पसार थाई रहे ती तो फैन मोटर अने फैन ब्लेड जो एणी अंदर एणी उपर थी गरम ने भेजवाड़ी हवा पसार था तो अमुक समयान तर बाद ए फैन नू माटे के फेन मोटर बहार आवेली होवा थी एनी उपर ती गरम अने पेजवाडी हवा पसार थती ना थी तो फेन नी सलामत रिते आपने फेन ओपरेट करी शक्किये जे त्यार बाद नो पॉइंट चे के इंडियुस ड्राफ्ट करता कार्या दक्स्ता वदू मोले जे इंडि प्लस फोर्स थी हवा फेनकाई रही होवा ना काराणे आपने उसमा विनी में नो दर इंडियुस ड्राफ्ट करता वदू प्रमाणा मा माले जे हवे जु ये फाइदा चे तो सामे आपने गेर फाइदा पन हसे तो एवी से जानिये के फोर्स टरफ कुलिंग टावर ना गे पहार आवी रही जे ते पंखो यह थी खेंचवानी शक्यता वदी जाये चे आएर जे उपर ती गरम वाडी जे गरम एर निकडी रही जे ए फैन द्वारा खेंचए इने फरी दी कुलिंग टावर मां आवानी शक्यता रही जो गरम हवा नुच री सर्कुलेशन कुलिंग तावर नी अंदर थत्तू रही जे तो आपड़ने कुलिंग इफेक्ट जोई है एवी मड़ी नहीं शके आ एक एनों सुथी मोटो ट्रॉबेक छे त्यार बाद चे शीयाडामा पंखा उपर बरफ जामी जावानी शक्यता रही जे जे पंखो जे एहनी उपर दी जारे कारण आपड़े जो ही रहा चीये के के सिंग नी अंदर एक स्लोट पाड़ी ने के एक गैप बनावी ने आपड़े फैन मुखे लोगे जो जो फैन नी साइज वधारता जैसु तो आपड़े कैसिंग नी जे मजबूत कैसिंग आपड़े जो ही जे नहीं मड़ी सके आथी आपड़े फैन नी साइज अमुक निश्चित साइज सुधी मर्याद इतराखवी पड़े जो वधू कुलिंग कैपैसिटी नी जरूर पड़े आपड़े तो आपड़े एक करता वधू फैन लगाड़ा पड़े जे आथी एक तरफ बिजी तरफ का तो चार तरफ का तरफ लगाड़ी ने एमां कुलिंग मेड़ भी सकिये परन्तु आम करवाजी आपड़े एनी इनिश्यल कोष्ट जे जे ए वधी जाए जे साथो साथ मेंटेनस नी द्रश्टिये अगरू पड़े जे औने पावर कंजप्शन नी द्रश्टिये पन वधी जाए जे आथ है त्रोन एलिकोर नी झाल त्रश्टिये जेथे जाए जाज कारणके बहार नी तरफ ती निकड़ती हवा जारे फैन खया जे तो ए फैनमां आवती हवा Welsh हवा से स्रो अने भान्नी तरफ अगर क्रभ्या हुआ जे पाणी ने el pirates सिख मीचः जे ए फेन द्वारा धक्केलवा मा आवेजे अथवा इंडियूस ड्राफ्ट फेन द्वारा खेंचवा मा आवती हवा नी साथे इवेपोरेट थे आवगर ना पाणी ना बिंदुओ उपर नी तरफ खेंचेई जाएजे तो आ खेंचेई जता बिंदुओने ड्रिफ्ट तरीके उडख्वा मा आवेजे त्यार बाच्चे ब्लोडाउन कुलिंग्टावर नी अंदर बहारती हवा उमेरवा मा आवेली वहेजे बहार नी हवाना काराणे अंदर कुलिंग्टावर मा आपणने अशुद्धियो कच्चरो धूल वगेरे असंख्य अशुद्धियो कुलिंग्टावर मा जमा थती वहेजे तो आ अशुद्योंनु कॉंसेंट्रेशन घटाडवा माटे कुलिंग टावर माँ समय अंतरे अथवा सतत अमुक प्रमाणनु पाणी वेश्ट थवा देवा माँआवाजे दमुक पाणी नो निकाल सतत करवा मा आवे जे आथवा तो समय अंतरे पाणी जुनु पाणी काडी नाकी नव पाणी उमेरवा मा आवे जे तो आ माटे जे करवा मा आवे जे ए ब्लोडाउन के आवा मा आवे जे ब्लोडाउन द्वारा सतद अथ्वा समयान तरे पाणी नो व्याय करी ने आपणी पाणी नी असुद्यों नू कॉंसेंट्रेशन गटाडी शक्ये जे जे ती कुलिंग टावार नी स्प्रेय नोजल्स एनू पंप ए बदानू रक्षण करी शकाए त्यार बादनी टम्च्ये मेःक अठाब गटाडाने ए प्रक्रिया ने मेख आप वॉचर गईजव कैने नोवा। पाल नीच्की जद्टू जट्टू जट्टू जई से पाणी नुग मेर वानी पानी निच्छनी तुर गधर आऩ आवे ज़ाए जह आवे, आफ्ट वाल बंधती पाणी पानी बंध थाय्ड, आप व्यू आपने मेकउप से स्प्न कोफू. त्यार बाद छे रेंज रेंज एटले आकरुती मां जोई रहा ची ये प्रमाए के कुलिंग टावर नी अंदर थी भाहर निकलतू ठंडू पाणी अन्ने कुलिंग टावर मां उमेरवा मां ओतू कंडेंसर द्वार आओतू गरम पाणी ये बनने वच्चे आपनने जिटलो ड बैटले टंपरेचर जे बहार आवी रहु जे कुलिंग वतर आन्नू टंपरेचर आने कुलिंग टावर मां अंदर उमेरवा मां आतू टेंपरेचर बनं ना डिफरस ने आपने रेंज तरीके उलखीसु आ टेंप्रेचर डिफरंस आपड़े सेलसेस मा मापीये जिए जेम रेंज वधू मले रेंज नो आँक जेम आपड़ने वधू मले एम कुलिंग टावर नुप पर्फोमंस सारू कई शकाए जे अने आवा कुलिंग टावर कार्य दक्ष्ट होए जे अने वापरवामा वधू आपड़ने उप्योगी निवड़े जे बिजी टम जे एप्रोच एप्रोच इटले एम्बियंट टेंपरेचर जे भाहर नुप वेट बल्ब टेंपरेचर अने कुल्ड वाटर जे कुलिंग टावर माती ठंडू थेही ने भाहर आवी रही जे बनने वच्चे आपड़ने जे टापमानों तफावद मढ़ी रहे हो जे एप्रोच तरीके उडखाए जे आकरुदिय आपड़ने शारी एंडीट दर्शा है जेके एम्बियंट टेंपरेचर अने कॉल्ड वाटर टेंपरेचर बनने वच्चे नुग टेंपरेचर डीफरे आप मले जे ए एप्रोच तरीके उडखाय जे एप्रोच माटे यू क्या वाई जे के जहें एप्रोच ओछो एप्रोच नो आप जहें नानो मले एम कुलिंग तावर नुपर्फोंच वधू सारू गणाय जे तो आजना दिवसना आजना लेक्चर माँ आपणे सवप्रतम आप सोनो अमारा बनने मती खुब-खुब आपार